Hello everyone, welcome to Meesho randoms find part two. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें और ये वीडियो जो है वो रैंडम FINDS ज़रूर हैं बट कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली हैं। तो आप इस वीडियो को USEFUL FINDS भी बोल सकते हो क्योंकि जितनी भी चीज़ें मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ ना, सारी की सारी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली हैं। एंड रिव्यू दूंगी कि कैसी हैं, कैसी आई हैं अकॉर्डिंग टू प्राइस। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का MEESHO random find part two. तो सबसे पहला प्रोडक्ट बात करते हैं, ये है आइटम नंबर वन जिसमें मैंने मंगाया है Wardrobe organiser, जिसमें हम जीन को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। ये पैक ऑफ टू में मुझे रिसीव हुआ है और मैंने ना साइड पे स्क्रीनशॉट भी लगा दिया, आप वहाँ से चेक कर लेना। पैक ऑफ टू में मुझे मिला है जिसमें एट कंपार्टमेंट्स हैं और क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी आई है अकॉर्डिंग टू प्राइस। और आप देखो आपको दो चीज दो ऑर्गेनाइज़र मिल रहे हैं इसमें, तो आप दो वार्डरोब्स में उसको यूज़ कर सकते हो या फिर सिंगल वार्डरोब में भी उसको यूज़ कर सकते हो। इस टाइप से आपको ये मिलता है। और इसके साथ ना आपको एक कार्डबोर्ड टाइप मिलेगा जिसको आपको इसमें एट वो है और एक कार्डबोर्ड मिलेगा जिसको आपको नीचे डालना है। अभी तो ये पैक होकर आया था तो ये थोड़ा सा ना टाइम लगेगा एडजस्ट होने में, बट जैसे आप नीचे वो कार्डबोर्ड वाली शीट डालोगे ना, जैसे मैं इस वीडियो में डाल रही हूँ आप देख लीजिए, वैसे ही आपको डालनी है और उसको सेट करना है। और साइड पे आप देखो ब्लैक कलर का ना हैंडल भी दिया हुआ है जिससे आप इजीली उसको पुल कर सकते हो, अपनी वार्डरोब से इजीली पुल कर सकते हो और फिर अंदर डाल सकते हो। बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइजेशन हो जाएगा। जनरली क्या होता है ना, हम जितनी भी जीन्स होती हैं वो पाइल अप करके रखते हैं और तो नीचे वाली जीन्स जो है वो हमें इतनी ज़्यादा विजिबल नहीं हो पाती हैं। इसमें हम जब सेक्शंस में रखेंगे ना तो सारी की सारी ही जीन्स जो है ना वो हमें दिखेंगी अच्छे से। और आप इसमें चाहो तो कुछ और भी ऑर्गेनाइज़ कर सकते हो, अपनी टी शर्ट्स, अपने टॉप, अपनी कुर्तीज़ भी ऑर्गेनाइज़ कर सकते हो। वैसे बेसिकली मैंने इसको जीन के लिए ही मंगाया है कि मैं इसमें अपनी जीन ऑर्गेनाइज़ कर सकूँ। थम्स अप प्रोडक्ट है। अब बात करते हैं आइटम नंबर टू की। आइटम नंबर टू में मैंने मंगाया है ये सिलिकॉन का बाथ बॉडी बाथ scrubber जो बैक के लिए है। जनरली जब भी हम अपनी बैक को you know soap लगाते हैं ना तो वो उतना प्रेशर नहीं लगा पाते हैं और उसको क्लीन करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है। आई I mean mean, मुझे तो बहुत डिफ़िकल्टी होती है, तो इसलिए मैंने उसके लिए, उस पर्पज़ के लिए ये मंगाया है। और देखो इसकी लेंथ बहुत अच्छी आई है और दोनों ही साइड पे ना दो हैंडल्स हैं। आप इससे अपनी नेक मसाज कर सकते हो, बैक मसाज कर सकते हो। और जो सिलिकॉन इस पर लगा हुआ है ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, बहुत अच्छी क्वालिटी का मिला है। और इसका भी स्क्रीनशॉट मैंने साइड पे लगा दिया तो प्राइस आपको उसके ऊपर पता लग जाएगा। बहुत अच्छा प्रोडक्ट मुझे ये लगा अकॉर्डिंग टू प्राइस। और यार बहुत काम की चीज़ भी है। मैंने जैसे ही स्टार्टिंग में बोला था कि आपको ना हर एक चीज़ में ना मतलब यूज़फुल मिल ही जाएगा कुछ ना कुछ। तो आप देखो फर्स्ट वाला Wardrobe organiser भी हमारी यूज़ का है और जो सेकंड चीज़ है ये भी हमारे बहुत ज़्यादा यूज़ आने वाली है। आप मतलब इसको कोई भी यूज़ कर सकता है आपके फैमिली में, बट मैंने बेसिकली अपने लिए मंगाया है क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है अपनी बैक को क्लीन करने के लिए। और ये दोनों तरीके से यूज़ हो सकता है, आप इसको यहाँ से भी यूज़ कर सकते हो और बैक से भी यूज़ कर सकते हो। आ, बहुत ज़्यादा काम आने वाली चीज़ है, तो इसके लिए भी मैं देती हूँ थम्स अप। चलिए बात करते हैं आइटम नंबर थ्री की। आइटम नंबर थ्री जो है वो एक डेकोरेटिव पीस है।
जो मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं इसको ना बहुत टाइम से देख रही थी। ये बोहो आर्ट करके कुछ इसका नेम है और जनरली ना आपको ये जो बोहो आर्ट है ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव मिलता है अगर आप, और ये बहुत ज़्यादा इन भी है आज की डेट में। अगर आप मार्केट से लेने जाओगे ना आपको बहुत एक्सपेंसिव मिलने वाला है ये, बट मीशो पे आपको मिलता है ये वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ में। यार कितनी अच्छी स्टील डील है। तो जैसे मैंने इसको ओपन किया ना, पहले तो मुझे खुद को समझ नहीं आ रहा था ये है कैसा, देन मुझे मीशो पे जाना पड़ा और देखना पड़ा कि एक्चुअल में ये है कैसा, ये कैसे हैंग होगा। ये जो नीचे वो रोप लटक रही है ना, उससे मुझे बाद में समझ में आया कि इस रोप को हमें पुल मतलब टांगने के लिए, वॉल पे हैंग करने के लिए करना है। और ये आपके घर में ना सच में लगा हुआ ना सब पूछेंगे, इतनी ज़्यादा अमेजिंग क्वालिटी का ये प्रोडक्ट है। और जो इस पर बोहो आर्ट किया हुआ है ना, उसमें जो फिनिशिंग है, उसकी क्वालिटी, उसकी फिनिशिंग बहुत ज़्यादा अच्छी है गाइज, बहुत अच्छी थम्स अप प्रोडक्ट है मेरे लिए ये, बहुत अमेजिंग चीज़ है। और जितने भी प्रोडक्ट्स मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना, सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, जहाँ से आप इनको ईजिली शॉप कर सकते हैं। तो लिंक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो ये है थर्ड प्रोडक्ट और इसमें जो वुड लगी है ना, इसकी क्वालिटी भी बहुत अमेजिंग है। वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ में आपको इतनी अच्छी चीज़ मिल रही है, तो I think आपको मिस नहीं करनी चाहिए। और ऐसी चीज़ें ना बहुत जल्दी स्टॉक आउट हो जाती हैं। इसमें ना मैंने दो पीस और सिलेक्ट किए थे जो स्टॉक आउट हो चुके हैं, तो मुझे एक ही मिल पाया ये वाला। तो इसीलिए अगर आपको भी पसंद आ रहा है ना तो आप लिंक पे जाके इसको चेक कर सकते हो। तो ये अनदर अमेजिंग। अब देखो, अब मैंने इसको अच्छे से पकड़ा, मुझे अच्छे से पता लग गया मीशो से देख के कि कैसे इसको मतलब हैंग करना है हमें। और किसी शॉर्ट वीडियो में मैं आपको इसको हैंग करके डेकोरेट करके भी दिखा दूंगी। अभी के लिए सिर्फ आप इसको देख लो और इसकी क्वालिटी देख लो, बहुत अमेजिंग क्वालिटी है। तो इसके लिए भी मैं देती हूँ आपको एक थम्स अप। तो चलिए बढ़ते हैं आइटम नंबर फोर पे। आइटम नंबर फोर में मैंने मंगाया है पैक ऑफ ट्वेल्व, ये क्या बोलते हैं इसको, मांग टीका, और ये हल्दी वगैरह के लिए बेसिकली यूज़ होता है। तो पैक ऑफ ट्वेल्व आया, यानी कि अगर आप किसी शादी पे जा रहे हो तो अपनी जितनी भी बहनें हैं, अपनी जितनी भी भाभियाँ हैं, सबको दे सकते हो, सब खुश हो जाएंगे इसको देख करके। और इतने कम प्राइस में आपको पैक ऑफ ट्वेल्व मिल रहे हैं। क्वालिटी इनकी बहुत अमेजिंग है। सिर्फ एक ही पॉइंट मुझे इसका लगा कि ना ये बहुत छोटा है, जैसे छोटे बच्चे होते हैं ना, सिर्फ उनके लिए आप इसको ईजिली यूज़ कर पाओगे, इतना छोटा है ये। आप देख सकते हो पर्ल की डिटेलिंग है, नी, नीचे कैसे फ्लावर्स लगे हुए हैं, येलो और पिंक कलर का फ्लावर लगा हुआ है। बट अगर हमें यूज़ करना है ना तो हमें इसके लिए कोई भी थ्रेड यूज़ कर सकते हैं या कुछ भी पिन से सिक्योर कर सकते हैं। क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, क्वालिटी बहुत अच्छी है एंड पैक ऑफ ट्वेल्व मिल रहा है आपको। तो ये भी है एक थम्स अप प्रोडक्ट, बहुत अच्छा लगा मुझे। नेक्स्ट बात करते हैं आइटम नंबर फाइव की। तो आइटम नंबर फाइव में मैंने ये भी एक डेकोरेटिव पीस ही मंगाए हैं जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रहे थे। एक्चुअली इनका कलर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा था तो ये मैंने इसको मंगवाया है। तो देखते हैं इसकी क्वालिटी कैसी निकलती है, इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। इसको मैंने अनबॉक्स भी नहीं किया था, इस वीडियो में ही मैंने इसको अनबॉक्स किया है। अब जैसे ही मैंने इस बॉक्स को ओपन किया ना, मेरा मतलब दिल खुश हो गया यार, इतना अच्छे मतलब इतना वाइब्रेंट कलर ना, बहुत अमेजिंग कलर निकले यार इसके अंदर से। पिंक कलर की ये दो आपको मिलते हैं और बहुत रीज़नेबल प्राइस पे। बट हाँ, अगर मैं आपको एक इसका डिसअपॉइंटमेंट बताऊँ ना, तो ये आर्टिफिशियल फ्लावर्स हैं, आप इसको पास से देखोगे ना तो इसकी क्वालिटी उतनी अमेजिंग नहीं है। बट येस, अगर आप वीडियो शूट करते हो, वीडियोस में जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अमेजिंग क्वालिटी का लग रहा होगा। और देखने में मतलब इतने वाइब्रेंट कलर हैं, बहुत अमेजिंग लग रहा है। बट आप कहीं ना कहीं आर्टिफिशियल है तो ये उस कि you know दिख रहा था कि ये आर्टिफिशियल फ्लावर्स हैं, तो पास से लुक उतना मुझे अच्छा नहीं लगा, क्योंकि यार जो एक क्वालिटी होती है ना वो दिखती है। और वैसे अगर आप प्राइस के अकॉर्डिंग देखो तो क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, बहुत अच्छा लग रहा है। जैसे अगर मैं अपनी वीडियो के बैकड्रॉप पे इसको लगा दूँगी तो कोई कमी नहीं है। बट हाँ, अगर आपको अपने घर में इसको रखना है तो आप एक बार सोच के ही इसको परचेज़ करना। नेक्स्ट बात करते हैं आइटम नंबर सिक्स की, जहाँ जिसमें मैंने एक एनालॉग वॉच मंगवाई है। एक वॉच मैंने ना रैंडम फाइंड वन में भी शेयर करी थी, वो बहुत अमेजिंग क्वालिटी की थी। और ये वाली जो है ना, ये रोज़ गोल्ड कलर में मैंने मंगवाई है। इसके साथ ना आपको एक ब्रेसलेट भी मिलता है। तो ये प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत अच्छी है, रोज़ गोल्ड कलर की है। आप अगर डिफरेंट डिफरेंट अगर आपको पहनने का शौक़ है तो आप इसको परचेज़ कर सकते हो। जनरली गर्ल्स जो है वो कॉलेज जाते हैं या उनको चेंज कर करके पहनने का ज़्यादा शौक़ होता है, तो वो इस चीज़ में इन्वेस्ट कर सकते हैं। बहुत अच्छी है, क्वालिटी में कहीं कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, अकॉर्डिंग टू प्राइस बहुत अच्छी है। साथ में आपको एक वॉच के साथ एक ब्रेसलेट भी मिलता है। और आजकल ना ऐसे स्टैक करके वेयर करने का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है। आपने वॉच पहनी है और ब्रेसलेट पहना है। अब मैंने ना वीडियो को रोटेट कर दिया है क्योंकि जो वॉच में थी ना वो मिरर इफेक्ट में ना आ, उल्टी आपको दिख रही थी, इसलिए मैंने सोचा कि इस बैकड्रॉप को इग्नोर कर देना और सिर्फ वॉच की और ब्रेसलेट की लुक दिखाने के लिए मैंने उसको थोड़ा सा रोटेट कर दिया है, ताकि आपको you know look समझ में आ सके कि कैसा लुक आ रहा है इस आ, उसका। बाकी अपने रिस्ट के अकॉर्डिंग आप इसको कट करा सेट करवा सकते हो, सेट करवा लेना क्योंकि जनरली लूज़ होती हैं। और जो मैंने रैंडम फाइंड वन में शेयर करी थी ना, मीशो रैंडम फाइंड में, वो तो मतलब पतली लड़कियां भी उसमें एक्चुअली मैग्नेट है, वो आप कहीं पे भी वो कर सकते हो, मैग्नेट लगा सकते हो, तो वो तो मुझे बेस्ट लगी। इसमें आपको थोड़ी सी एडजस्टमेंट अपनी रिस्ट के अकॉर्डिंग करवानी पड़ेगी। येस, इसको भी मैं देती हूँ थम्स अप, ये प्रोडक्ट भी बहुत अमेजिंग है। अब बात करते हैं आइटम नंबर सेवन की, जिसमें मैंने मंगाया है आईफोन के चार्जर का कवर।
ये ना मुझे बहुत पसंद आया मतलब इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है और इसका you know सब कुछ बहुत अच्छा है यार। ये लुक इतनी अच्छी है, इतना क्यूट प्रोडक्ट है ना मीशो पे कई कई चीज़ें तो इतनी क्यूट मिलती हैं बहुत ज़्यादा। और आपको अगर आप आईफोन यूज़ करते हैं तो आपको पता होगा कि आईफोन का जो चार्जर है, उसकी जो वायर है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव आती है, अडेप्टर भी आपको बहुत, और आजकल तो एप्पल वाले ना उसको देते नहीं हैं तो अलग से लेना पड़ता है आपको। तो उसके लिए प्रोटेक्ट करने के लिए ना मैंने ये मंगवाया है, मुझे बहुत अच्छा लगा। और इसको ना, इसकी जो वायर है ना उसको ट्विस्ट कर करके आपको अपनी आई आईफोन की उस पर लगाना है। आ, मैं थोड़ी सी लगा कर आपको दिखा दूँगी। और यहाँ पे देखो ये जो दोनों एंड्स है ना, ये जो है ये दोनों एंड्स पे लगेगा। और कलर भी बहुत सुंदर है इसका, पिंक कलर का, बहुत अमेजिंग क्वालिटी का ये रिसीव हुआ है। ये देखो ऐसे स्पाइरल वाली आपको वो मिल जाएगी जिसको आप ट्विस्ट कर करके कर कर अपनी वायर के ऊपर लगा सकते हो। तो मैं आपको लगा कर दिखा देती हूँ, थोड़ा सा प्रोसेस लगा देती हूँ। ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है और I think ये इस हॉल का ना बेस्ट प्रोडक्ट लगा मुझे, बहुत अमेजिंग है। पहले मैंने ये वाले लगा रखे थे, इससे भी वायर जो है वो प्रोटेक्टेड रहती है, इससे एंड्स जो है वो ब्रेक नहीं होते हैं। बट अब जो मैंने मंगवाया ना मीशो से, उससे आपका पूरा का पूरा चार्जर ही you know protect हो जाएगा। ऐसे स्पाइरल कर करके ये पूरी उस पर लगेगा। थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग ज़रूर है, बट कुछ you know कहते हैं ना कि कुछ पाने के लिए कुछ थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है, इसीलिए इसको आपको थोड़ा सा ना पेशेंसली पेशेंट तरीके से, सॉरी, इस इस वो आपको थोड़ा सा पेशेंस लेके करना पड़ेगा। और एक बार सेट हो जाएगी ना तो फिर कोई डिफ़िकल्टी नहीं है। अब मैं इसको डेली यूज़ कर रही हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। बहुत अच्छा you know charger मेरा प्रोटेक्ट है, सिक्योर्ड है एकदम। तो इसको भी मैं देती हूँ थम्स अप। अब बात करते हैं आइटम नंबर एट की, जिसमें मैंने मंगाए हैं Flipflop. और ये Flipflop I think मैंने वन ट्वेंटी रुपीज़ के मंगाए हैं। According to one twenty quality ठीक है, बट उतनी अच्छी क्वालिटी मुझे इसकी नहीं लगी जितनी मैंने एक्सपेक्ट करी थी। और डिज़ाइन भी ना पिक्चर में मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा था, बट जब आया रिसीव हुआ तो इतना अच्छा नहीं लगा। बट मैंने इसको रिटर्न इसलिए नहीं किया क्योंकि यार वन ट्वेंटी रुपीज़ में घर पे ही पहननी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसको मैंने साइज़ फाइव में मंगाया है, तो आप अपने अकॉर्डिंगली साइज़ मंगवा सकते हो। According to price one twenty rupees में ये बहुत अच्छी है, तो इसलिए मैंने इसको रिटर्न नहीं किया है। तो इसको दूंगी thumbs up according to price. Then आती है आइटम नंबर नाइन, ये भी इस हॉल का बेस्ट प्रोडक्ट लगा मुझे। ये है स्पून होल्डर जो है Nayasa ब्रांड से, और ये मैंने मीशो से मंगवाया है। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी आई है गाइस, बहुत अच्छी क्वालिटी का ये है। आप देख सकते हो Nayasa ब्रांड का है तो क्वालिटी में कहीं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है। आपको ऐसे इसमें तीन कलर्स मिल जाएंगे, एक रेड और एक ब्लैक और एक लाइट ब्राउन है और मुझे रैंडमली ये ब्लैक कलर रिसीव हुआ है। क्वालिटी बहुत अच्छी है और इसके अंदर ना आपको फोर कंपार्टमेंट मिल जाएँगे। बट ये मुझे ना पिक्चर में थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लग रहा था, उतना बड़ा ये रिसीव नहीं हुआ है। आप देखो फोर कंपार्टमेंट्स है, इसमें आपके स्पून्स, नाइफ और फॉक्स तो बहुत ईजिली आ जाएँगे। बट अगर आप छोटी सर्विंग स्पून या फिर चाय छन, छानने वाली छन्नी रखेंगे तो उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। तो उस अकॉर्डिंगली आप देखना, अगर आपको सिर्फ स्पून्स वगैरह के लिए चाहिए ना तो ये बेस्ट प्रोडक्ट है, बहुत अच्छी क्वालिटी का आया है। इस हॉल का ये सेकंड प्रोडक्ट जो मुझे बहुत अच्छा लगा। क्वालिटी में कहीं कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। Nayasa ब्रांड के वैसे भी सभी चीज़ें बहुत अच्छी निकलती हैं, तो इसको भी मैं दूंगी एक थम्स अप। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ। नेक्स्ट प्रोडक्ट है आइटम नंबर नाइन, जिसमें मैंने मंगाया है फ्रिज के लिए, आ, अपने फ्रिज के लिए जो Reuseable डबल लेयर नेट्स, जिसको अलग अलग कलर्स में मुझे मिली हैं। I think three to four colours हैं, light pink, dark pink, red और वाइट। फोर शेड्स में मुझे ये मिली हैं, फोर कलर्स में। पैक ऑफ ट्वेल्व हैं ये भी, और इतने रीजनेबल प्राइस में पैक ऑफ ट्वेल्व मिली हैं, जिसकी डबल नेट लगी है और जिपर है। ये वेजिटेबल्स के लिए है, मोस्टली हम फ्रिज में वेजिटेबल्स रखते हैं तो एयर पास नहीं हो जाती है। जो नॉर्मल हम प्लास्टिक की पॉली बैग यूज़ करते हैं उसमें एयर नहीं जाती है, तो ये इसलिए यूज़ की जाती है जिससे आपकी ना वेजिटेबल्स जो है वो ख़राब नहीं होती हैं। और भी इसको आप पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हो, जैसे इसके अंदर आप सारे के सारे अपने हेयर बैंड, हेयर बैंड के रबर बैंड्स डाल के मशीन में डाल सकते हो, या फिर छोटी छोटी जितनी भी चीज़ें होती है जैसे सॉक्स होती है वो कपड़ों में गुम हो जाती हैं, और तो उनको इसके अंदर डाल के आप मशीन में ऐसे ही डाल सकते हो, तो आपकी वो वॉश हो जाएंगी। तो ये मल्टीपर्पज़ है, आप इसको किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हो। पैक ऑफ ट्वेल्व है तो आधी आप कहीं यूज़ कर, कर लीजिए, आधी आप फ्रूट रखने के लिए कर लीजिए, आधी वेजिटेबल्स के लिए, आधी जैसा कि मैंने बताया कि रबर बैंड्स वॉश करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये था थम्स अप प्रोडक्ट। नेक्स्ट बात करते हैं आइटम नंबर टेन की। ये भी बहुत अच्छा प्रोडक्ट मुझे मिला है। मैंने ना फैब्रिक के ऊपर जो भी श्रग्स वगैरह होते हैं उसके लिए ना एक ब्रोच मंगाया है, जिसकी पैकेजिंग इन्होंने बहुत अच्छी दी है। आप देखो कैसे सिक्योर करके भेजा है। और मैं ना एक पिक्चर साइड पे लगा दूंगी, मैंने पहले ना वो ऑर्डर किया था बट पता नहीं क्यों वो दो बार टूटा हुआ निकला। Then मैंने उसको अमेज़ोन से भी परचेज़ किया तो वो अमेज़ोन से भी उसकी पिन टूटी हुई आ रही थी। I don't know उस उस डिज़ाइन में ही प्रॉब्लम था। Then मैंने डिज़ाइन चेंज किया और ये पहली बार में ही बहुत अच्छा आया है और ये देखने में बहुत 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 सुंदर है। और अगर आप अपनी श्रग पे लगाओगे ना तो बहुत प्यारा लगेगा। आप इसको अपनी साड़ी पे भी लगा सकते हो, बहुत अच्छी चीज़ है ये ना, पार्टी वेयर चीज़ है। ब्रॉच जो हम पहले यूज़ करते थे ना, मैं इसको अभी आपको अपनी स्वेट शर्ट पे लगा कर दिखा देती हूँ, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि ये किस टाइप की लगेगी। अच्छी क्वालिटी है और लुक बहुत अच्छा आएगा इसको यूज़ करने से। आप साड़ी वगैरह पे यूज़ कर सकते हो, मल्टीपर्पज़ है, किसी भी चीज़ पे यूज़ कर सकते हो। श्रग को बाइंड करना है उसके लिए यूज़ कर सकते हो।
तो बहुत अमेजिंग चीज़ मतलब मीशो पे ना क्यूट क्यूट सी बहुत सी चीज़ें मिल जाती हैं। तो ये बहुत अच्छा लगा मुझे। नेक्स्ट बहुत अमेजिंग प्रोडक्ट है, इसको भी मैं देती हूँ थम्स अप एंड then इसी के साथ मुझे एक रिसीव हुआ है की चेन जो मैंने मीशो से ऑर्डर किया था। वो की चेन भी बहुत अमेजिंग है। ये मैं आपको पिन दिखा रही हूँ एक्चुअली वो जो मैंने मंगाया था ना, उसकी पिन सारी टूटी हुई आई थी और बैक में भी ना कुछ भी ऐसा चुभने वाला नहीं है जो आपको चुभ जाएगा। अब नेक्स्ट मैं की रिंग दिखाती हूँ आपको, वो की रिंग बहुत अमेजिंग क्वालिटी का है। और मुझे ना बहुत अच्छा लगा यार, ऐसे बॉटल्स में ना छोटे छोटे से ना स्टार्स डले हुए हैं और आई थिंक फाइव बॉटल्स हैं और डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के स्टार्स हैं उसके अंदर। Pink, yellow, green, blue and एक और कलर था, पता नहीं क्या। छोटे छोटे से स्टार्स हैं और इतना प्यारा की रिंग है ना, बहुत अमेजिंग की चेन लगा मुझे ये। बहुत अच्छी क्वालिटी का रिसीव हुआ है। वन हंड्रेड थर्टीन रुपीज़ में आई थिंक मुझे ये मिला है और ये प्रोडक्ट भी है थम्स अप, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। मतलब मीशो में ना कुछ कुछ चीज़ें तो बहुत अमेजिंग मिलती हैं और कुछ कुछ चीज़ों में धोखा भी हो जाता है, तो अकॉर्डिंगली आप शॉप कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं आइटम नंबर ट्वेल्व की, जिसमें मैंने मंगाई है scrunchies और सॉरी ये आइटम नंबर इलेवन है, मैंने मंगाई है पैक ऑफ फोर scrunchies और इसके जो कलर्स हैं ना गाइज वो मेरे को बहुत अच्छे लगे। एक है लाइट ब्राउन, एक है डार्क ब्राउन, एक है ब्लैक और एक है वाइट। और आई थिंक ये मुझे हंड्रेड रुपीज़ में रिसीव हुआ है। बहुत अच्छे कलर्स मुझे लगे और क्वालिटी में कहीं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। अगर मैं एवरेज निकालूँ ना तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का मुझे एक स्क्रंची मिलेगा, जो which is a steal deal, बहुत अमेजिंग है। आप जनरली लेने जाओगे फोर्टी टू फिफ्टी रुपीज़ में आपको एक स्क्रंची मिलता है, मतलब हमारे यहाँ पे तो इतने का ही मिलता है, आपके मार्केट में कितने का मिलता है मुझे कमेंट में बता देना। और ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का मुझे एक स्क्रंची पड़ा तो बहुत अच्छा लगा। आ, मैं भी यूज़ कर सकती हूँ, मेरी डॉटर भी यूज़ कर सकती है और कलर्स बहुत प्यारे हैं। आ, ये जो लाइट ब्राउन और डार्क ब्राउन, मतलब इन फोर सेट ऑफ फोर का जो कॉम्बिनेशन इन्होंने बनाया ना बहुत अमेजिंग है। इसमें आपको और भी अलग अलग कॉम्बिनेशन मिल जाएंगे, तो आप चेक कर लेना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। अच्छी क्वालिटी है। तो गाइज़ ये था मेरा MEESHO random find part two, जिसमें सारी चीज़ें बहुत अमेजिंग निकली हैं। एक आधी चीज़ जो थोड़ी सी इधर उधर थी उसका फीडबैक मैंने शेयर कर ही दिया है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगता है तो मेक श्योर इसको लाइक करना, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना एंड अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करना। एंड प्लीज़ कमेंट में यार बता देना कैसा लगा कैसा नहीं, ताकि you know motivation मिलती है। एंड बाय, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट।